काम करने जा रहे क्या पाकिस्तान को इंडिया की दुश्मनी महंगी पढ़ने वाली आगे कि अभी फिर से गिरे लिस्ट पर यूएस और इंडिया दोनों मिलकर पाकिस्तान को डालने वाले हैं तरोριस्म जो टैर्रिस्म हैं उनको जमीने जेके रखी हैं क्यों polarized लश्कर-e-tintra आप और हिजबलमजाहिदीन जो कि यूएन की टार्गिट लिस्ट पे हैं या जो उनकी लाइन पे हैं कि ये ये टैर्रिस्म और अगर हम लश्करत तॉयबा और हिजबुल मुझाहिदीन की बात करें तो ये दोनों पाकिस्तान से तॉलक रखते हैं स्टेटमेंट्स जारी की जाती हैं कि आजाद कश्मीर को हम लेके रहेंगी जिस तरीके से आजाद कश्मीर के सिच्वेशन है ना मैंने वहां से आज तक कोई लड़की जर्नलिस्ट देखी है ना मैंने वहां से आज तक कोई लड़की पॉलिटिशन देखी है तो मतलब ये च जहाद फिलाने वाले यहीं लोग होंगी पाकिसान में कैसे इद मनाई जा रही होगी घरों से निकलने दिया जा रहा होगा यह नहीं दिया जा रहा होगा जिस तरीके से वहां पर हालाग थे 2000 लोगों को रोड से अरेस्ट किया तो यार जिस तरह से बदाया जाता है, महाँ पर मुसलमानों को सांस ली लेने दिये जा रहा है कश्मीर के हम जो इस पर यह कहूंगी कि जो हम लोग ऑक्सिजन लेते हैं वो हमें पाकिस्तान से आती है वह हमें वहां से फेकेजमें भेजते हैं को संसे शुलाके म tradis hashtag रखिये जो लो हम लोग वोग लें ले नहीं सकते हैं भाहर जब हम निकलते हैं म्रही बात कुर्बानी की तो मैं तो अपनी फैमली की बात करूंगी वो लोग तो मुसलिम हैं, वो लोग तो उस एलाके में रह रहे हैं, वो लोग के कुर्बानी दे रहे हैं कल, तो मैं बाकि कश्मीर की क्या भी बात करूँ, आप इजगा चले जाएं, कुर्बानी के जो जानवर होते हैं, उनको किस तरीके से ट्वीट किया जाता है, माशाला बहुत अच्छे तरीके से, और हमारे यहां पर आमी आफिसर्स, जो हलाके जो लोग पंजाब से, चंदिगर्ड से, हर्याना, उत्राखन, कहां कहां से हैं, वो आर्मी वाले हम लोग के साथ एद मनाते हैं, तो इससे बड़ा जबाब तो और कुछ हो नहीं सकता है, तो ऐसा कुछ हेन्न और कुछ महीं नहीं है, जो यह कंणेप्ट है, के कश्मीर में मुसल्मानों को कुर्बानी नहीं नहीं दे जाती, तो आप पहले कश्मीर आमें पड़ें, वीडियो देखें, रिसर्च करें, हां ऐसा हो भी नहीं सकता कि आपका जो शक्त हो गलत हो, लेगन एक मैं यहां पर आपको साफ औं क्लियर बोलरू कि शक भी तब भी करना चाहिए जब आपके पर कोई प्रूफ हो तो यहां पर ऐसा कोई चीज नहीं है कल एद है, मैं आपको दिखाऊंगी, मैं आपको अपनी छोपडी सी वीडियो भी भेज दूँगी अपने घर की जहां पर के ईद का माहूल होगा, वो मैं आपको भेज दूँगे, आप देख लेना खुद वहां पर एद कैसे सेलिबरेट करते हैं, कश्मीर में इतने सारे लोग हैं, मैं खुद कश्मीरी हूँ, इससे पहले मैं कश्मीर में थी, हर एद मैंने कश्मीर में मनाई है, हर एद बकरा के दिन, जब भी एद अदा का जो दिन होता है, तब मैं खुद जाती थी, फील प्राइमनिस्टर जी ने भी कहा है कि जो भी इस देश में रहते हैं, जो भारतवासी हैं, वो ना हिंदू है, मुसल्मान है, ना क्रिस्टिन, असिख है, वो हमारे लोग हैं, तो हम जो सब हैं, वो इनसान है, और हम अच्छे तरीके से ईद मनाते हैं, यह कोई बड़ी बात है जो कंसेप्ट है पाकिसान में, काफी कंसेप्ट हैं, उनको जल से जल क्लेर हो जाना चाहिए, पता नहीं फिर आपके पाकिसान में कैसे ईद मनाई जा रही होगी, घरों से निकलने दिया जा रहा होगा, यह नहीं दिया जा रहा होगा, जिस तरीके से वहां पर हालाग थे, दो हजार लोगों को रोड से अरेस्ट किया, एक्स फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के उपर गोली चलाई, तो वो जो है, वो मुस्लिम देश है, अगर हम लोग कह सकते हैं कि नहीं, हम लोग को माइनॉरिटी में हैं, हम लोग को खत्रा होना चाहिए, तो हिंदू लोगों से होन साथ लेकर आई, चार बच्चे थे, उनके प्रोटेस्ट करे जा रहे हैं, रोड पे बैठे जा रहे हैं, इतने लोगों को अरेस्ट किया, तो वो गलत कंसेट है, आप अपने मुलक के तरफ ध्यान दे, हम अपने मुलक के तरफ ध्यान दे, इत से और में कुछ नहीं कह सकती मैं कोई पॉलिटिशन तो हूँ नहीं, इतना ही मेरे दिल में है, बहुत प्यारी बात है कि आपने, और जो भी आपने बात की, अपने बात की, और मैं अप्रिशेट करूँगा उस बात पर, मेटिंग होई थी, नेरिंदर मोदी जो विजिट करने के थे, अमेरिका की, उस आपने देखा होगा कि एक बहुत पड़ा काम करने जा रहे है, क्या पाकिस्तान को इंडिया की दुश्मनी महंगी पढ़ने वाली आगे, क्या फिर से गिरे लिस्ट पर यॉएस और इंडिया दोनों मिलकर पाकिस्तान को डालने वाले है, इस तरह के प्लैनिंग चल रही है तो इसके बारे में आप कैसे इसको चीज को डिफाइन करेंगी? कि जो भी हो टेर्रिस्म खत्म होना चाहिए, तो पैरगराफ 32 था जिसमें ग्लोबल टेर्रिस्ट को अरेस, मतलब टार्गिट किया गया था, जिसमें पाकिस्तान को ये बोला गया, कि आपके जो वहां पर जमीन है, ऐसा ना हो कि आप अपनी जमीन है वो टेर्रिस्म को दे हो या सपोर्ट कर रहे हो, तो उस चीज से वहां पर उनको टार्गिट किया, डिरेक्ली टार्गिट नहीं किया, उसके बद हमें क्या देखने को मिला कि पाकिस्तान की गवर्मेंट जो है, वो प्रोटेस्ट कर रही है, इसके खिलाफ जिनके जो ये स्टेटमेंट युनाइ जो टेररिस्ट है, उनको जमीने देके रखी है, क्यों? क्योंके लश्कर-टॉयबा और हिजबल मुजाहिदीन, जो के युन की टार्गिट लिस्ट पे है, या जो उनकी लाइन पे है, कि ये ये टेररिस्ट, और अगर हम लश्कर-टॉयबा और हिजबल मुजाहिदीन की ब फिर मैं आपको बुलूँगी के FATF जिसकी आप बात कर रहे हैं जो के money laundering होता है या हम कह सकते हैं के financially आप तो उस पर इनों ने रोक लगाई है और यह कहीं न कहीं सही भी है क्योंकि वीसंटल आप लोगों को FTA से निकाल दिया गया था और वो आप लोगों के लिए एक एहम चीज भी थी एक खुशी भी थी कि हम लोग पहले FTA में थे लेकिन अब हमें 2022 में इस चीज को में बोल दिय है लेकिन आफ्टर आप देखिए कि 2023 में आपके जो वहां पर एक militant है साइद सलाहुद्दीन साइद सलाहुद्दीन militant है एक जिन्होंने पब्लिक अपेरिंस करी उन्होंने कश्मीर को लेकर के वहां बात करी क्योंकि अल्रीडी कश्मीर में उन्होंने बहुत से आतंग किये है जब 2012 में एक आर्टिकल है 2012 में जब आर्टिकल पर उन पर सवाल पूछा गया कि अगर पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों मिल जाएं और दोनों में भाईचारा हो जाएं तो क्या अब तब भी आपका वही स्टेटमेंट रहेगा तो उन्होंने वहां पर एक चीज कही थ यह आप उनकी स्टेटमेंट पर लीजेगा 2012 की है तो उनने कहा था कि फिर जंग बहरूनी मुलत के साथ नहीं होगी फिर जंग पाकिस्तान में ही होगी तो मतलब यह चीज़े साफ साफ प्रूफ करती है कि मिलिटेंटों से मुजाहिदीन से ना सिरफ हिंदुस्तान को बलक कि इस टाइम जो है वर्ल में बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है युक्रेन और रश्या आपने तो सुना होगा तो कहीं ना कहीं जो एकॉनमी डिजास्टर्स हैं यह हम बात करेंगे जो के प्रेजिडेंट है अर पाकिस्तान का भी नाम था तो कहीं ना कहीं रश्या के चांसिस तो हमें देखने को मिल रहे हैं लेकिन पाकिस्तान पे वो अपने तरीके से स्टेट्मेंट देंगे उसके बाद जो स्टेट्मेंट निकल की आएगी वो सामने आएगी लेकिन जिस तरीके से हम कह रहे हैं कि इसको बंधी कर देना चाहिए क्योंकि आप खुद कि अपनी जगा पर सेफ है सिक्यॉर है अच्छे से रह रहे हैं तो जो आप ये कश्मीर कश्मीर करके इश्यू बना रहे हो और लोगों का माइंड वॉश कर रहे हो तो उस चीज को अपने दिमाग से निकाल दो सेकेंडली मैं बात करूंगी रश्या की तो रश्या और यूक्रेन के वार जिस तरीके से चला है तो रश्या को एफटी एस से मुझे लगता है कि उसको उसमें रख दिया जाएगा और पाकिस्तान के अंदर जो है इस पर कारवाई की जाएगी इन्मेस्टिकेशन की हाला कि ऐसा भी कोई कह नहीं सकते है इसा होगा और फिर से आप लोगों भी लगाया जाएगा क्यूंकि जब भी देखो हिजबल मुझाहिदीन लश्कर-टॉबा हिजबल मुझाहिदीन यह इतने नाम हम लोग के किश्मीरियों के दिमाग में रट चुके हैं एवन जो पां कर देना चाहिए एक पीस और एक शांती जो है वो दोनों कंट्रीज में होनी चाहिए ताके हमारे फर्दर रिलेशन्स ठीक हो चगे है पाकिस्तान इंडिया इंडिया तो डिवेलबी है पहले से ही तो कश्मीर और पाकिस्तान के दर्मेन यह जो नसे मिस कॉंस्प्शन है य हम लोग हिंदुस्तान ही है फिया कश्मीरी इंडियन्स ठीक है तो हम लोग इस छीज़ को बड़े ही बारिकी से और सफ साफ अपनी हर स्टेटमेंट में कहते हैं और आपने कहां कि 1947 के बाद जो मस्टे मसला है यह नहीं यह मसला नहीं है जो कश्मीर है वो मस्ला नहीं है आ तरीके से आजाद कश्मीर के situation है, ना मैंने वहां से आज तक कोई लड़की journalist देखी है, ना मैंने वहां से आज तक कोई लड़की politician देखी है, ये बहुत बड़ा, आपको भी बता आगा, आप तो माशालाब पाकिस्तान से हैं, आपको तो ये चीज पूरी clear होगी, तो आप द आजादी की बात करते हो, आप पहले उनको दो जो आजाद कश्मीर में रह रहे हैं, दूसरी आपने बात कहीं कि मसला किस तरीके से सौट आउट होगा, तो यह मसला नहीं है, एक होती है दुश्मनी, एक होती है, मैं दुश्मनी भी नहीं कहूंगा, मैं आपको एक अंसर्प भाई होते हैं न, दो भाई, उनको आपस में लड़ाई होती रहती है, क्यों? क्योंकि एक भाई बड़ा है, दूसरा भाई छोटा है, एक भाई के पास ज्यादा है, दूसरा भाई के पास कम है, तो वो छोटा भाई सोचता है क्यों न, मैं भी इसके बराबरी करूं, तो ब आएक बनना पड़ेगा.